बूदिया क्लासमेट कानी है पुना की आयोश पुना के दीके पाथिल कॉलेज में फर्स्ट येर में पढ़ता था उसका बार्वी तक का पूरा एजुकेशन भी दीके पाथिल कॉलेज से ही हुआ था आयोश आई एस बनना चाहता था और कॉलेज की लाइबरी में दिन रात पढ़ता था एक दिन आयोश ने लाइबरीयन से पूछा टाइमस ओफ इंडिया कहा है? मुझे मिलने रहा शायद कोई लेके गया है आयोश चौक गया क्योंकि उसके अलावा टाइमस ओफ इंडिया पढ़ने वाला कॉलेज में कोई दूसरा नहीं था आयोश दूसरा नियूस पेपर उठाकर अपनी जगा बैठ गया तब ही उसका ध्यान गया कि उसके साइड में बैठा एक लड़का ट्राइमस ओफ इंडिया पढ़ रहा था आयोश ने लड़के से पूछा आयोश की तयारी कर रहे हो हाँ क्या नाम है तुम्हारा मैं हुल फर्स्ट एर में पढ़ता हूँ अरे फिर तो हम क्लास्मेंट्स है पहले कभी देखा नहीं तुम्हे बारवी तक कहा थे इसी कॉलेज में था मैंने देखा है तुम्हे क्या बात कर रहे हो यार मैंने तुम्हें कभी नहीं देखा इस प्रकार दोनों बाते करते गए और जल्दी अच्छे दोस्त बन गए फिर दोनों रोज दिन राथ एक साथ लाइबरी में पढ़ने लगे एक दन आयुश कॉलेज कैंटीन में अपने दोस्त नेहा और वरुण के साथ था क्या लाइबरी में दिन राथ पढ़ाई करते हो अकेले बोर नहीं होते मैं अकेला थोड़ी रहता हूँ मेहुल भी तो रहता है क्यों मेहुल अरे हो जो मेरे बगल में बैठता है अपना क्लास्मेंट है मेरे साथ हर लेक्चर अटेंड करता है मैंने तो तुम्हाँ साथ कभी किसी मेहुल को नहीं देखा क्या कह रही हो रुको मैं अभी उसे यहां बुलाता हूँ आयुश ने मेहुल को कॉल लगाया तो मेहुल का मोबाइल स्विच्ट ओफ था आयुश परिशान हो गया तो नेहा बोली ठीक है बाबा होगा कोई मेहुल पैसे भी मेरा ध्यान मेहुल पर नहीं वरुन पर रहता है ऐसा कहकर नेहा वरुन से लिपट गई और आयुश भी फ्री हो गया एक रात आयुश और मेहुल लाइबरी में पढ़ाई कर रहे थे रात बहुत हो चुकी थी लाइबरीरिन को नींद आ गई और उसने आयुश से कहा भाई आयुश अब लाइबरी तुम ही समालो मैं चला तुम्हारा हो जाए तु नीचे चप्रासी को ताला लगाने को बोल देना लाइबरीरिन चला गया और आयुश मेहुल की साथ फिर से किताब में खो गया पढ़ते पढ़ते अचानक आयुश का ध्यान मेहुल की किताब पर पढ़ा तो वो चौँग गया क्योंकि वो किताब बिलकुल कोरी थी आयूश ने मेहूल की किताब छेंग ली और उसके पन्ने पल्टे तो किताब में एक भी अक्षर नहीं था किताब पूरी कोरी है और तुम दो महिनों से यही किताब पकड़े बैठे हो चक्कर क्या है वाई आयूश ने अपनी बगल में देखा तो मेहूल वहाँ था ही नहीं ये देखकर आयूश काफी डर गया मेहूल कहां गायब हो गया निया भी कह रही थी उसने मेहूल को कभी दीखा नहीं लाइब्रेरियन भी लाइब्रेरी की जिम्मेदारी मुझे दे गया वो मेहुल को भी तो दे सकता था क्या इन लोगों ने मेहुल को कभी दीखा ही नहीं क्या मेहुल सच में नहीं है ये किताब, ये मेहुल का गायब होना ये सब क्या है अचानक लाइबरी की सारी लाइट चली गई और आयुश और जादा डर गया उसने अपनी आँखें बंद कर ली और लाइट का वेट करने लगा अचानक लाइट आ गई आयुश खुश हो गया उसने आँखे खोली लेकिन जब उसने बगल में देखा थो उसका दिल दहल गया उसके बगल में मेहुल का डराओना भूत बैठा था मेहुल ये सब क्या है मेहुल नहीं मेहुल का भूत और यह जो तू देख रहा है इसके जिम्मेदार और कोई नहीं बस तू है मैंने यह सुनकर आयूश एक साल पीछे गया, तो उसी बायोलोजी का एक्जाम याद आया सर, यह चिटिंग कर रहा है, एई, चल खड़ा हो जा सर, सरी सर, एक्स्ट्रीमली सरी सर दो मिनट के अंदर निकल जा यहां से, नहीं तो एक्जेस से एक्जाम से रस्टिकेट हो जाएगा जानता है, एक्जाम हॉल से भार आते ही मैंने क्या किया, तू कैसे जानेगा, तू तो एक्जाम में बीजी था मैं बिल्डिंग से नीचे कूद कर मर गया, और अब तुम्हें मारने आया हूँ देखो मैं हुल, माना कि गलती मेरी है, पर तू भी तो गलत था ला, चिटिंग कर रहा था, चिटिंग गलत है नहीं, अब मैं जो करने जा रहा हूँ, वो गलत है ये सुनकर आयूश दर गया क्या करने वाला है तू? मेहुल ने आयूश का गला पकड़ लिया और उसे खिटकी से बाहर फेंग दिया आयूश लाइब्रेरी के पाँचफे मंजल से जमीन पर गिरते ही मर गया और मेहुल लाइब्रेरी की खिटकी से उसकी लाश को मुस्कुराते हुए देखता रहा रात के बारा बच चुकी थे आयूश शुरू होने में बस कुछ चंद घंटे बचे थे जैपूर सुपरकिंग के कप्तान रंधीर शर्मा ग्राइंट होटल के बिस्तर पर खराटे ले रहे थे अचानक होटल के सारी लाइट्स ऑफ हो जाते हैं और रंधीर शर्मा की कमरे में रोते रोते कोई प्रवेश करता है और सोई हुए रंधीर शर्मा से कहता है तुमने मुझे टीम के बाहर निकाल कर रुलाया है। गंदा पोलिटिक्स किया है मेरे साथ। देखना कल मैच में मैं तुम्हें कैसे रुलाता हूँ। ऐसा कहकर जोर-जोर से हसने लगता है। उसकी हसी से सारा होटल थर-थराने लगता है। शर्मा आँख खोलता है और सामने देखता है तो उसकी आँखे फटी की फटी रह जाती है। बचाओ, बचाओ, कोई है, कोई है, कोई है वहाँ पे। लाइट आजाती है। रंधीर शर्मा के पी-ए मंसुक तिवारी सेक्योरिटी गार्ड्स के साथ रंधीर के कमरे में भागते हैं। क्या हुआ सर, आपकी चीक मैंने सुनी। मंसुक, वो, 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 वापस आया है, वो मुझे नहीं छोड़ेगा, मंसुक, वो आया है। कौन सर, किसकी बात करें हैं आप। राकेश, राकेश। वो तो मर चुका है। सोजाए आप, कल मैच है, मैं डोक्टर को बुलाऊँ आपके लिए। मैं कल मैदान में नहीं उतरूँगा, मैच कैंसल कर दो, मंसुक, मैच, मैच कैंसल कर दो। सर, करोडों का नुकसान हो जाएगा, आपका करियर खत्म हो जाएगा, सोजाए सर आप, डोंट वरी, मैं रुकता हूँ यहाँ, आप आराम से सोजाए। रंधीर शर्मा सोने का प्रयास तो करता है, पर राकेश के खयाल से उसकी ने उर जाती है। दरसल, राकेश एक बहुत अच्छा प्लेयर था, इंडिया को वर्ल्ड कप दिलाने की क्षमता रखता था, जब वह खेलता था, तो दर्शकों की सांसे रुक जाती थी। मानों की राकेश दूसरा सचन ही था, पर यह सब टीम के कैप्टन रंधीर को बर्दाश नहीं हुआ, राकेश की तेज रफ्तार देखकर रंधीर को अपने पुजिशन के फिक्र होने लगी, और उसने अपने पहुच और पॉलिटिक्स का उप्योग करके राकेश को टीम के बाहर कर दिया, इस तरहे राकेश के करियर को कुछ ऐसा ब्रेक लगा कि फ्रस्ट्रेट होकर उसने आत्महत्या कर ली, सुबह होती है, मैच शुरू हो जाता है, दर्शकों से स्टेडियम खचा-खच भढ़ जाता है, पूरा इंडिया टीवी के सामने सासे रोब कर बैठ ज जाता है, वही नजर, वही तेवर, कौन है ये? रंधीर ओपसेट टीम के कप्तान से पूछता है, ओई शर्मन, ये बंदा कौन है यार, पहले कभी नहीं देखा, ये हमारा सर्प्राइज पैकेज है तुम लोगों के लिए, देखना ये कैसे धोता है तुम लोगों को, टॉ तो वह लड़का बल्ला घुमाकर बॉल आस्मान में ऐसा उचालता है कि मालो बॉल आस्मान निगल गई हो, बॉल वाफिस ही नहीं आती, सारे हैरान हो जाते हैं, तभी वह लड़का रंधीर की तरफ देखकर मुस्कुराता है, वही आखें, वही अंदाज, वही मुस्कुर जाता है, ये मैच रोक दो, वह मुझे मार देगा, मैं नहीं खेलूँगा, अरे ये क्या, कैप्टर रंधीर अचानक से ऐसे क्यो बरताब करने लगे हैं, रोक दो, ये मैच रोक दो, ये मैच रोक दो, रंधीर की हालत देखकर, टीम के मालिक रंधीर के पास आते हैं, क्या कहने पर मैंने राकेश को हटा दिया था वो होता तो कम से कम ये दिन तो ना देखना पड़ता आगर हो गए हो क्या तुम राकेश का भूत ब्रंधीर के पास आता है और मुस्कुराता है देखा मैंने कहा था ना अब मैं तुम्हें नहीं छोड़ूँगा मैं वापस आया और मुझे सिर्फ तुम ही देख सकते हो बागे कोई नहीं ऐसा कहेकर हसते हुए बैटिंग करने निकल पड़ता है रंधीर बुरी तरह ढ़र जाता है पर वे कुछ नहीं कर सकता रंधीर कापते कापते बॉल फैकता है तो राकेश का भूत सोरदार पलट वार करता है तो बॉल सीधे राकेश के पेट में आकर लगती है राकेश जमीन पर गिर जाता है स्टेडियम तालिया और चीखों से घून जाता है रंधीर समझ नहीं पाता कि उसकी जखमी होने की बावजूत भी है शोर कैसे तब ही उसकी पास राकेश आता है और कहता है एरान हो गए ना पर तुम्हें अब कोई नहीं देख सकेगा और मुझे भी क्योंकि तुम तो यहां हो ही नहीं वो देखो तुम तो वहां मेट खेल रहे हो रंधीर देखता है तुम यह बॉलिंग कर रहा होता है यह कैसी हो सकता है मैं तो मैं तो यहां हूँ फिर फिर वो कौन है सब मेरे माया है वो तुमारा क्लोन है लोग उसे देखते रहेंगे और मैं इधर तुम्हें बीच ग्राउंड में ही निपटा दूगा मैं चाहता तो तुम्हें कल रात को ही मार सकता था पर मुझे तुम्हें यहीं मारना था इसी ग्राउंड पर राकीश का भूत खायल रंधीर को बल्ले से मारने लगता है रंधीर चीखने चिलाने लगता है फिर भी किसी का उसमे ध्यान नहीं जाता सब लोग रंधीर की कलोन को ही रंधीर समझ बैठे हैं और इधर राकीश रंधीर को मार कर घायल कर देता है अचानक रंधीर का कलोन गायब हो जाता है सब हैरान हो जाते हैं अरे ये क्या रंधीर कहां चला गया वो तो बोल लाने गया था ना लगता है डर कर भाग गया होगा लगता है रंधीर शर्मा हर के डर से मैदान चोड़ कर भाग गये हैं और उरहने जीट opposite टीम की जौली में डाल दी है रंधीर के फैंस चिल्लाने लगते हैं रंधीर शर्मा भगोड़ा है, रंधीर शर्मा हॉई हॉई यह सुनकर घायर रंधीर दम तोड़ देता है इस प्रकार राकीश का भूत रंधीर से अपना बदला ले लेता है